mai sochane laga या वह सोचने लगा, आप सोचने लगे, इस तरह के सेंटेंस को आज हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करना सीखेंगे। पहले हम mai sochane laga इसकी इंग्लिश जानते हैं। मैं को इंग्लिश में आई कहते हैं और सोचना को इंग्लिश में थिंक कहते हैं। mai sochane laga इसकी इंग्लिश होगी I began to think. I began to think. तो चलिए सीखते हैं कि ये किस नियम पर ट्रांसलेट हुआ है, क्या नियम है इसका ऐसे वाक्यों को इंग्लिश में बोलने का। mai sochane laga, देखिए जिस भी हिंदी वाक्य में किसी कर्ता किसी क्रिया को करने लगा, जैसे यहाँ पे है कि सोचने लगा, तो वहाँ पे बिगेन टू का प्रयोग होता है जब इस तरह का एकदम साधारण वाक्य हो तो, ठीक है। तो इसका नियम है पहले सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद बिगेन टू लिखना है, उसके बाद वर्ब लिखना है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट कि मैं, आपका जो भी सब्जेक्ट हो, जैसे यदि होता कि आपके वाक्य में यदि होता कि तुम सोचने लगे तो यहाँ पे आई की जगह यू रहता, वे सोचने लगे तो वे को इंग्लिश में दे कहते हैं तो आई की जगह दे रहता है। उसके बाद बिगेन टू, उसके बाद जो भी आपका क्रिया हो, यहाँ पे क्रिया है सोचना, यदि होता कि मैं रोने लगा तो क्रिया होता वीप।